यार आज देखो मैं अपना प्लें बटन बना रहा हूँ यूटिव वाइल तो टूके पर देते नहीं है लेकिन मैं अपने लिए बना रहा हूँ टूके पर तो देखो कैसे बना रहा हूँ तो आप लोग सोच वहाँ NI क्रेओं सोरी संटि ये इसकेच्ट उज़ करके अपना प्लें बटन सा बना रहा है तो इससे तो सही भी निल् 건 reduce लेकिन आप के देखते हूँ था होता है क्या अब हरा when तो यार यहां पे यह यहीं पे हमारा प्ले बटन बनेगा यानि जो बीच में ट्राइंगल से होता है न वो यहां पे बनाएंगे हम तो अभी हमारे स्केच से यह फायदा हुआ कि मैं से थोड़ी आउटर लाइनिंग कर लूँगा फिर आप आगे देखो क्या होता है तो यार यहां पे हमारा अल्मोस्ट कम्प्लीट होने वाला यह बेसे काम लेकिन अभी कम्प्लीट नहीं हुआ है तो हम ऐसे ऐसे ऐसी ही नहीं छोड़ सकते तो आगे देखो अब आप लोग भी समझ गए होगे कि मैं क्या करने वाला हूँ अगर नहीं समझे यानि कोई प्रॉल्म नहीं है अब मैं इसको पूरे को पेंट करने वाला हूँ यह फैबरिकल पेंट है तो इससे काफी अच्छा लूक आ जाएगा ब्राइट सा लूक आएगा इस पे और म जो गैप रह जाता है या फिर जो कागज होता है नो काफी पतला पतला सो जाता है वह नौ इससे रखते हैं भी साइड में आ रो और अपना आयगा काम शुरू करते हैं यहां पर मैं एक अवर्व्यू सा बना ले रहा हूं इसका प्ले बटन का वही जो ट्रैंगल्स होता है फिर उतना ही काटके हम इसके उपर लगा देगा भाई आप लोग सोचे हो कि मैंने ऐसा क्यों किया यह तो ऐसे भी सही लगता है लेकिन यह वो अंदर को दबा वह सा था मुझे अच्छा ही लग रहा था तो मैं सोचे इसको थोड़ा सा भार से बनाते तो थोड़ा अच्छा सा लोक आएगा यहां पर मैंने पांच या छे पीसे के ट्रैंगल के कट कर ली है अगर अगर बनाओ तो अपने साइस के अकॉर झाल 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 यार ये देख रहे हो ये स्क्रेच जो को मैं उपर से दिखाता हूँ इस प्रेच पढ़ गया खराब कर लिया एक लाइक तो मनता है लाइक कर दो भाई अब हमें बनाना है प्ले बटन का इन जो बैक ग्राउंड होता है न आपने किसे भी यानि बड़ा यूट्यूबर होगा तो फोले बटन होता है न उसके पीछे बैक राउन पास ब्लैक है तो घुटार ऑन फ्रेमें लगा सकूं तो फ्रेम में делать को का फ़ी हार्डं मोटा सा बनाणा पड़ेगा जो पशे और जो पेज हमने कट किये थे ना वही री यूज कर रहा हूं ताकि हमारा पेज भी बेस्ट नहों पेज यूज भी हो जाए अच्छे से तो अपने पेज यहां पेज जुड़े हैं अच्छे से और अगर आप पेज यूज नहीं करना जाते हो आप एक कार्डबूर भी अगे देख आप जानी रहा भी है अब हमें से करेंगे ब्लैक पेज तो मैंने आपको पहले भी बता दिया था की ब्लैक करूंगा और पलैक यानि काफी अच्छे लोग भी आ रहे हैं और मैं अपने स्टाइल से बना रहा उं तो यान मुझे बलैकिकक्र लगेगा रैड्ड बस दन है अब तो आगे इसका काम शुरू करते हैं देखते रहे ना अच्छे से भाई यानि यह बहुत अच्छा लग रहे अच्छे से फिट हुआ है इस पर सही जगा मैंने लगाने की सोचा है यानि थोड़ा लेफ्ट में लगाऊंगा ताके मुझे इन फ्यूचर को भी हो रहा आगे भाई आप देख रहे होगे अब कि मैंने इसे थोड़ा लेफ्ट में ही लगाया है क्योंकि राइट में थोड़ी जगा छोड़ी है क्योंकि मान लोगा फ्रेम हमें नहीं मिलता इतना यानि लेंथ वाला नहीं मिलता वाइट नहीं मिलता तो हम इसको थोड़ा कट भी कर सकते हूं और उपर से मैंने इसी लिए गैप छोड़ा है ताकि उपर से भी कट कर सकें इसे अब यह तो डन है अल्मोस्स हम थोड़ी देश से सूपने देते हैं ताकि यह अच्छे से चिपक जाए पर मैं यार सोच रहा हूं कि यानी जो यानी साइड का एरिया है हमारा यही कि इस पर थोड़ा वाइट की वो लाइनी कर दें लेकिन यार यह थोड़ा सही नहीं कि वाइट वाइट फेर फ्रेम से चुपना जाए तो सोच रहों कुछ तो अच्छा करूंगे इसमें कुछ तो खुराफात कर लिए तो यो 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 गाइज अपना व्लॉक बटन हो चुका है कम्प्लीट यह देखो व्लॉक में सॉड़ी यो टीव बटन कम्प्लीट हो चुका है होपसो आपको यह वीडियो अच्छो ही लगी होगी अगर अच्छी लगे तो लाइक करना सब्सक्राइब जरूर करके आना चैनल को लाल सा बटन जो है नीचे वह दबा देना और घंटा जरूर अग्वाना